हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस धमाकेदार वीडियो में। अभी हम लोग देखने वाले हैं बायोलॉजी का काफी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, जो कल होने वाला है आपका JAC Board में एग्जाम, उसके लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो सभी बच्चे ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन का आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना है फटाफट से। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है और यहाँ पे कहा जा रहा है कि after ovulation the rupture Graafian follicle change into, ठीक है, तो यहाँ पर ओव्यूलेशन जब होता है फीमेल के बॉडी में यानी ओवरी में, ठीक है, तो वहां पर जो है एक ग्राफियन फॉलिकल वहां पर रहता है, ठीक है, रप्चर होने के बाद, और वो किस चीज में चेंज हो जाता है, तो आपका जवाब होगा यहाँ पर कॉर्पस ल्यूटियम में, ठीक है, कॉर्पस ल्यूटियम आपका यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाला। ठीक है, चलिए अब दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा है और यहाँ पर कहा जा रहा है कि पोलन ग्रेन्स आर एबल, ठीक है, pollen grains are able to with withstand extremes of temperature and discussion because their exine is composed of, ठीक है, मतलब ये हुआ कि जो पोलन ग्रेन है उसके आउटर बॉडी में जो है एक्साइन जो होता है ना, वो आउटर जो है लेयर पर होता है और वो किस चीज से बना होता है इसको आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो जो कि बहुत ज्यादा टेम्परेचर को झेल सकता है, ठीक है, extreme level of environment condition को झेल सकता है, तो वो किसके कारण, तो स्पोरोपोलिनिन के कारण। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ पर देखिएगा अगला जो है थ्री नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि cancer cells are more easily damaged by radiations than normal cells because they are, यहाँ पर क्या कारण है जिसके कारण से जो है कैंसर सेल जो है मोर इजीली, मतलब बहुत ज़्यादा जो है इजीली डैमेज हो जाता है रेडिएशंस के कारण, मतलब जो नॉर्मल सेल हमारे बॉडी में होते हैं उसके कंपैरिजन में। ठीक है, तो यहाँ पर क्या कारण है, किस कारण से ऐसा होता है, तो यहाँ पर जो है थ्री नंबर क्वेश्चन का जवाब होगा आपका बिल्कुल सही उत्तर, अंडर गोइंग रैपिड डिवीजन। ठीक है, यहाँ पर जो है कैंसरस सेल जो होता है ना वो बहुत ज्यादा जो है जल्दी जल्दी यहाँ पर डिवीजन होता है उसका, ठीक है, इसके कारण से। ओके, तो यहाँ पर जो है फोर्थ क्वेश्चन है, which plant is called terror of Bengal, जो टेरर ऑफ बंगाल है, ठीक है, तो वो कौ, कौन सा जो है प्लांट को कहा जाता है, तो वाटर हाइसिंथ आपको दिख रहा है, ये बिल्कुल सही उत्तर है यहाँ पर, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सॉरी हिंदी में क्या बोलते हैं, जलकुंभी बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिए पांच नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि the interaction where one species is benefited and the other is neither benefited nor harmed is called. ठीक है, मतलब यहाँ पर एक ऐसा स्पीसीज है, ठीक है, जो कि बेनिफिटेड होता है, ठीक है, लेकिन दूसरे जो यहाँ पर एक स्पीसीज है जिसको जो है ना ही बेनिफिट होता है ना ही कुछ जो है उसको हार्म होता है, ठीक है, लेकिन एक को बेनिफिट हो रहा है, ठीक है, तो वो कौन सा कंडीशन होता है, वो क्या होता है, तो यहाँ पर पांच नंबर क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर कॉमन कॉमन सॉरी कॉमेंसेलिज्म। ठीक है, कॉमेंसेलिज्म यहाँ पर जो है बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखेंगे यहाँ पर छह नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर, और छह नंबर प्रश्न क्या है आपका, इसमें पूछा जा रहा है कि important objective of biotechnology in agriculture section is, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है बायोटेक्नोलॉजी में इन एग्रीकल्चर सेक्शन में, तो वो क्या है, तो यहाँ पर छह नंबर प्रश्न का जवाब हो जाएगा to produce pest resistant varieties of plants, ठीक है, जो pest resistant varieties of plant है उसको प्रोड्यूस करना, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिएगा प्रश्न सात नंबर में आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर कि capacity of a cell to grow into a full individual plant is known as, ठीक है, capacity of a cell to grow into a full individual, मतलब एक सेल है और उससे एक जो है कंप्लीट जो है इंडिविजुअल बन रहा है, तो ये जो है इंडिविजुअल प्लांट बन रहा है वो किस, उसे क्या कहेंगे हम लोग, तो वो कौन सा किसमें जो है होता है वो पावर, ठीक है, तो टोटी पोटेंसी उसको बोलते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है डी वाला यहाँ पर सात नंबर में जवाब होगा आपका, ठीक है। चलिए अब देखिएगा अगला जो है आठ नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा और यहाँ पर पूछा गया है कि in DNA replication the primer is, ठीक है, इसमें जो है प्राइमर क्या होता है, ठीक है, प्राइमर जो है क्या होता है, कब, जब डीएनए का जो है रेप्लिकेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा चार ऑप्शन आपके सामने है और इसमें से जो जवाब, जवाब होगा आपका स्मॉल राइबोन्यूक्लियोटाइड पॉलीमर, ठीक है, ये जो है जवाब आपका बिल्कुल सही उत्तर है, क्या, स्मॉल राइबोन्यूक्लियोटाइड पॉलीमर, ओके। अगला देखेंगे प्रश्न आपके सामने नौ नंबर में है, इसमें पूछा गया है कि the sorry the parental technique to determine the genetic disorders in a fetus is called, ठीक है, जब पेरेंटल टेक्निक जो डिटरमाइन करने के लिए जेनेटिक डिसऑर्डर्स को जो है फिटस uh, के फिटस के जो है uh, जितने भी जो है जेनेटिक डिसऑर्डर हैं उसको पता करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, तो यह एमनियोसेंटेसिस, जब जो है भ्रूण होता है, ठीक है, फीटस जो होता है यूट्रस के अंदर होता है, तो यहाँ पर जो है एमनियोसेंटेसिस की मदद से हम लोग डिटरमाइन कर लेते हैं कि जेनेटिक डिसऑर्डर उसको क्या है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला देखेंगे दस नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर और इसमें पूछा जा रहा है कि the natural ageing of the lake is called, ठीक है, जो natural ageing of the lake है उसे क्या कहेंगे, तो यहाँ पर देखिएगा दस नंबर प्रश्न का जो जवाब है आपका यहाँ पर यूट्रोफिकेशन, ठीक है, eutrophication, sorry eutrophication is the right answer, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। अगला देखेंगे यहाँ पर जो है ग्यारह नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर, एक सेकेंड, चलिए ये रहा प्रश्न आपका और यहाँ पर पूछा गया है कि which of the following is called as a detritivores, ठीक है, डेट्रीवोर्स इसमें से किसे कहा जाएगा, तो यहाँ पर ग्यारह नंबर प्रश्न के जो जवाब होंगे an animal feeding on decaying organic matter, जो एनिमल होगा वो फीड करेगा, फीडिंग करेगा, ठीक है, कहां पर, ऑन डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है, डिकेइंग मतलब जो जो है गल रहा है, ठीक है, सड़ रहा है, तो उसके ऑर्गेनिक मैटर पे जो है एनिमल फीडिंग करेगा तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, डेट्रीवोर्स कहेंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये वाला क्या है, राइट आंसर है। अगला देखेंगे बारह नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर और बारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि wild life is a destroyed most by, ठीक है, जो वाइल्ड लाइफ है वो डिस्ट्रॉय मतलब खत्म कैसे किया जा रहा है, मोस्ट किसके द्वारा खत्म किया जा रहा है, तो यहाँ पर जवाब हो जाएगा डिस्ट्रक्शन ऑफ नेचुरल हैबिटेट्स, ठीक है, जो डिस्ट्रक्शन होता है जैसे कि आपका जो है भूकंप हो गया, ठीक है, और बहुत सारी चीजें हैं, बाढ़ हो गया, है ना, तो ये सब जो है आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है destroying in wild life. Option number C जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो है ह्यूमन कारण भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो राइट आंसर है वो आपका सी है। एंड यहाँ पर तेरह नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, यहाँ पर देखेंगे आप लोग, और प्रश्न कह रहा है कि presence of large amount of nutrients In water cause excessive growth of क्या, मतलब जो है अगर लार्ज अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स रहेगा वाटर में तो इससे क्या होगा, एक्सेसिव ग्रोथ किसका हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर तेरह नंबर प्रश्न का जवाब हो जाएंगे आपके यहाँ पर एल्गल ब्लूम का जो है यहाँ पर बहुत ज्यादा जो है एक्सेसिव ग्रोथ हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आपके क्या है, तो राइट आंसर है, ठीक है। एल्गल ब्लूम जो ग्रीन ग्रीन कलर का होता है ना, आपको पता होगा, जो किनारे किनारे में लगा होता है, ठीक है। आप लोग देखे होंगे यहाँ पर नदी जो है, नदी में होता है, तालाब में होता है। चौदह नंबर प्रश्न आपके सामने यहाँ पर पूछ रहा है कि कॉपर टी प्रिवेंट्स, जो कॉपर टी होता है इस प्रकार का, ठीक है, तो ये जो है किस तरह से प्रिवेंट करता है, किस चीज से बचाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जवाब क्या हो जाएंगे, ovulation, fertilization of egg, implantation of embryo, या फिर both B and C. So यहाँ पर आपको जो है जवाब लगाना है ovulation and implantation of embryo. इसका मतलब ये है कि जब कॉपर टी किसी फीमेल के बॉडी में इंसर्ट किया जाता है, देन यहाँ पर ओव्यूलेशन का प्रोसेस जो है वो रुक जाता है, नहीं हो पाता है, ठीक है। देन यहाँ पर जो है अगर एम्ब्रियो, एम्ब्रियो वहां पर हो गया है, ठीक है, एम्ब्रियो वहां पर है, ठीक है, आ, एम्ब्रियो बन चुका है, देन यहाँ पर इम्प्लांटेशन नहीं होगा। जैसे कि आपको पता है कि जो है यूट्रस होता है, वहां पर जो इंडोडर्म इंडोमेट्रियम होता है, ठीक है, तो उसमें जो है इम्प्लांट होता है। इम्प्लांट किसके द्वारा, प्लेसेंटा के द्वारा जो है इम्प्लांट होता है, कनेक्शन बनता है फीटस एंड मदर के बीच में, ठीक है। तो ये जो इम्प्लांटेशन है ना, ये नहीं हो पाता है, क्यों? क्योंकि कॉपर टी यूज किया गया है ना। तो ये यहाँ, यहाँ पर सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी वाला जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अब देखिएगा अगला जो है पंद्रह नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि यहाँ पर which of the following organelles is associated with genetic engineering, ठीक है। यहाँ पर जो है कौन सा ऑर्गेनेल्स जो है एसोसिएटेड किया गया है जेनेटिक इंजीनियरिंग में, तो यहाँ पर देखिएगा पंद्रह नंबर क्वेश्चन का जो जवाब होगा आपका बिल्कुल सही उत्तर प्लाज्मिड्स, ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखेंगे हम लोग यहाँ पर पंद्रह के बाद जो है सोलह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और इसमें पूछा गया आपको कि the pollen tube usually enters the embryo sacs, ठीक है। यहाँ पर जो है पोलन ट्यूब यूजुअली जो इंटर करता है एम्ब्रियो सेक में, कैसे करता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा सोलह नंबर प्रश्न का जवाब होगा through one of the synergids. जो सिनर्जिड्स होता है ना, एम्ब्रियो सेक में सिनर्जिड्स होता है, इस प्रकार से जो है आपका आ, स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सिनर्जिस्ट होगा उसके द्वारा जो है यहाँ पर थ्रू, उसके थ्रू ही यहाँ पर जो है इंटर करेगा pollen tube. Option number A जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सोलह के बाद सत्रह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और यहाँ पर पूछा गया है आपको कि winter sleep is also called as, ठीक है, जो विंटर स्लीप होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है। विंटर स्लीप आपको पता ही होगा। सत्रह नंबर प्रश्न का जवाब होगा आपका यहाँ पर हाइबरनेशन, ठीक है। हाइबरनेशन क्या होता है, जैसे यहाँ पर जो गर्मी पड़ रहा है तो ये जो है धरती के अंदर में जो है यहाँ पर स्लीप करने के लिए जो है कोई भी, जैसे कि मेढक जाते हैं, स्नेक्स जाते हैं, ठीक है, तो वो हाइबरनेशन होता है, ठीक है। चलिए अब देखिएगा यहाँ पर हाइबरनेशन हो गया तो ऑप्शन नंबर ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर पूछा गया कि हीमोफिलिया इज, ठीक है, हीमोफिलिया क्या होता है, जो अगर कोई कट गया, ठीक है, कोई एक पर्सन है वो जो है अपने हाथ पे कट लग गया उसका और ब्लड जो है यहाँ पर आ रहा है और वो ब्लड रुक नहीं रहा है, ठीक है, तो उस कंडीशन में उसे कहा जाता है कि हेमोफिलिया इसे हो गया है, ठीक है। तो ये जो हेमोफिलिया है वो किस प्रकार का जो है बीमारी है, तो यहाँ पर जो है जवाब होगा अठारह नंबर प्रश्न का जवाब ये हो जाएंगे नन ऑफ दिस, ठीक है, इनमें से कोई भी नहीं है, ऑप्शन नंबर डी आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अब देखिएगा अगला प्रश्न आपके सामने आ जाता है यहाँ पर उन्नीस नंबर में और इसमें पूछा गया आपको, ठीक है, एक सेकेंड, चलिए यहाँ पर आ चुका है क्वेश्चन। एंड यहाँ पर पूछा गया आपको कि for development of hundred seeds how many meiosis are required, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए x प्लस एक्स बटा चार हम लोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये फॉर्मूला है। देन यहाँ पर देखिए हंड्रेड यहाँ पर सीड्स है, ठीक है, हंड्रेड यहाँ पर करेंगे, प्लस में यहाँ पर क्या करेंगे हंड्रेड, देन यहाँ पर क्या करेंगे चार से भागा देंगे तो यहाँ पर क्या होगा चार दूनी आठ, ठीक है, यहाँ पर जो है दो बच गया, चार पचे बीस, ठीक है, पच्चीस यहाँ पर होगा और यहाँ पर सौ प्लस ट्वेंटी फाइव यहाँ पर कितना होगा वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो जवाब क्या होंगे आपके ऑप्शन नंबर बी वाला जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न जो है ट्वेंटी नंबर में है और इसमें पूछा गया है कि ट्रांसक्रिप्शन इज कंट्रोल्ड बाय, जो ट्रांसक्रिप्शन होता है वो किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है, डीएनए पॉलीमरेज के द्वारा, आरएनए पॉलीमरेज या फिर कैन बी ए और बी, यानी ये दोनों में से कोई भी हो सकता है, या फिर जो है नन। जवाब आपको देना है जल्दी से, इसका जवाब होगा आपका यहाँ पर RNA polymerase, option number B जो है राइट आंसर हो जाएंगे आपके, ठीक है। अगला देखेंगे हम लोग प्रश्न आपका आ चुका है आपके स्क्रीन पे इक्कीस नंबर में। इसमें पूछा गया कि after ovulation the rupture Graafian follicle change into, ये जो क्वेश्चन है एक बार रिपीट हो चुका है हमारा, पहले दूसरे नंबर क्वेश्चन में हम लोग देख चुके थे आई थिंक, है ना। चलिए तो इसका जो है जवाब आप लोग को पता है कि कॉर्पस ल्यूटियम में चेंज हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला देखेंगे ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा और इसमें पूछा गया है कि according to human genome project, जो ह्यूमन जीनोम जीनोम प्रोजेक्ट है उसके according which sentence is correct. इसमें से चार सेंटेंस है। Started in nineteen eighty in USA, it is called many mini project, it is completed in twenty ten, ठीक है। एंड यहाँ पर methodology based on B A C and Y A C, तो इसका जो सही करेक्ट आंसर है ये हो जाएगा ट्वेंटी टू नंबर का, देखेंगे starts in nineteen eighty in USA, option number A जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे अगला प्रश्न ट्वेंटी थ्री नंबर में है आपका, यहाँ पर पूछा गया है कि DNA is semi conservative and it is experimentally proved by, ठीक है, जो डीएनए है सेमी कंजर्वेटिव है और इसको जो है एक्सपेरिमेंटली प्रूव्ड किया गया है किनके द्वारा, तो यहाँ पर 23 नंबर क्वेश्चन का जवाब होगा मेजलसन एंड स्थाल के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आप लोग यहाँ पर ट्वेंटी थ्री के बाद ट्वेंटी फोर नंबर है और इसमें पूछा गया है कि which is most primitive ancestor of man, ठीक है, मतलब हमारे जो ह्यूमन है, ठीक है, तो उनके सबसे पुराने जो एंसेस्टर हैं वो कौन है यहाँ पर, तो आपका जवाब होगा रामापिथिकस, ठीक है, रामापिथिकस ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएंगे। और होमोसेपियंस आप जो अभी हैं ह्यूमन, ठीक है, तो उसका जो है यहाँ पर साइंटिफिक नेम है ये, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव नंबर में क्वेश्चन का रहा है आपका, ठीक है, ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन पे बढ़ेंगे हम लोग। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि एंटीबॉडीज प्रेजेंट, ठीक है, antibodies present in mother's milk colostrum is, ठीक है, जो मिल्क का होता है मदर का, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं कोलोस्ट्रम, और उसमें कौन सा एंटीबॉडीज जो है पाया जाता है, ठीक है, तो ये आपसे पूछा जा रहा है। तो चलिए इसको आ, इसका आंसर क्या होगा आपका, तो 25 नंबर क्वेश्चन का जो जवाब है आईजीए, ठीक है, ये जो है एंटीबॉडी होता है आ, मदर के मिल्क में, ठीक है, तो ये जो है बच्चे के बॉडी में जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। अगला देखेंगे प्रश्न 26 नंबर में है, पूछा गया कि phenotypic ratio of test cross is in dihybrid plant, ठीक है, डायहाइब्रिड प्लांट में टेस्ट टेस्ट क्रॉस करेंगे तो उसका फिनोटाइपिक रेशियो क्या होगा, तो इसका रेशियो होगा one is to one is to one is to one, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला देखेंगे प्रश्न आपके सामने जो है आ जाता है 27 नंबर क्वेश्चन, पूछा गया आपसे कि एन एक्रोजोम, ठीक है, acrosome is formed by, acrosome जो है वो किसके द्वारा फॉर्म होता है, तो यहाँ पर जवाब क्या हो जाएंगे 27 नंबर का देखेंगे जवाब है गोल, गोल्गी बॉडीज, ठीक है, गोल्गी बॉडीज, गोल्जी बॉडी बोल, बोल सकते हैं हम लोग, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है राइट आंसर हो जाएंगे। अगला देखिएगा प्रश्न आपके सामने जो है 28 नंबर में आ रहा है यहाँ पर, और इसमें पूछा गया आपसे, ठीक है, चलिए क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर देखेंगे आप लोग, एक सेकंड बच्चे, यहाँ पर देखिए, चलिए the technique of obtaining large amount, large number of plant plantlets by tissue culture method is called, ठीक है, जो प्लांटलेट्स होता है उसको लार्ज अमाउंट में ऑब्टेन करने के लिए हम लोग कौन सा टेक्निक का यूज करते हैं, 28 नंबर क्वेश्चन का जवाब होगा माइक्रो प्रोपागेशन, ठीक है, माइक्रो प्रोपागेशन यूज करते हैं हम लोग यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखेंगे प्रश्न आपके सामने जो है 29 नंबर में आ रहा है यहाँ पर, और पूछा गया कि the shift of an organism temporarily from the stressful habitat to an more hospitable area and return when stressful period is over is called, ठीक है, तो ये जवाब आपका क्या होगा यहाँ पर, तो माइग्रेट होगा इसका जवाब, ऑप्शन नंबर बी जो है राइट आंसर हो जाएंगे आपके यहाँ पर। और नेक्स्ट देखिएगा अगला जो है 30 नंबर क्वेश्चन का रहा है कि first biochemical to be produced commercially by microbial cloning and genetic, ठीक है, तो ये क्लोनिंग जेनेटिक एनर्जी इंजीनियरिंग, ठीक है, इसके द्वारा first biochemical to be produced कौन सा है, तो यहाँ पर जवाब हो जाएंगे बिल्कुल 30 नंबर क्वेश्चन का जवाब आपका human insulin, option number A जो है राइट आंसर हो जाएगा, जो कि फर्स्ट बायोकेमिकल जो है जो कि प्रोड्यूस्ड किया गया है commercially microbial cloning and genetic engineering के द्वारा, ठीक है। 31 नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग यहाँ पर, और इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, क्वेश्चन देखेंगे आप लोग यहाँ पर देखिएगा क्रॉप रोटेशन, ठीक है, crop rotation is used by farmers to increase, ठीक है, crop rotation is used by farmers to increase किसके लिए, तो यहाँ पर जो जवाब होगा 31 नंबर का, इसका जवाब है सॉइल फर्टिलिटी, ठीक है, सॉइल फर्टिलिटी के लिए ऑप्शन नंबर ए जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अब देखिएगा 32 नंबर क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया कि which of the following organelles is associated with genetic engineering, ठीक है, इसमें कौन सा ऑर्गेनेल्स जो है यूज होता है जेनेटिक इंजीनियरिंग में, तो यहाँ पर 32 नंबर क्वेश्चन का जवाब होगा माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है डी वाला बिल्कुल जो है सही उत्तर होगा। अगला देखेंगे 33 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि which of the following is not associated with the human male, ठीक है, ह्यूमन मेल के साथ जो है यहाँ पर, आ, कौन एसोसिएटेड नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं, यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने है, prostate gland, perineal gland, Cowper's gland, seminal vesicle, ठीक है। तो यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर, तो देखिएगा 33 नंबर क्वेश्चन का जवाब हो जाएंगे यहाँ पर प्रोस्टेट ग्लैंड, ठीक है, ये यहाँ पर जो एसोसिएट नहीं है ह्यूमन मेल के अंदर, ठीक है। बाकी यहाँ पर है ऑप्शन नंबर ए आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। 33 के बाद आपके पास जो है क्वेश्चन आ जाता है 34 नंबर, इसमें पूछा गया आपसे कि होमोलॉजी, ठीक है, होमोलॉजी इंडिकेट्स, होमोलॉजी क्या इंडिकेट करता है, तो जवाब होगा यहाँ पर कॉमन एंसेस्ट्री को, ठीक है, कॉमन एंसेस्ट्री को जो है इंडिकेट करता है होमोलॉजी इंडिकेट्स, ठीक है, सॉरी होमोलॉजी है ना, तो ऑप्शन नंबर डी जो है राइट आंसर हो जाएंगे। अगला देखिएगा 35 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि sanitary landfill were adopted as the substitute of for, ठीक है, यहाँ पर जो है सब्स्टिट्यूट फॉर किसके लिए किया गया है, यहाँ पर 35 नंबर क्वेश्चन का जवाब होगा ओपन बर्निंग डंप्स के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। और यहाँ पर मैं आपको जो है 35 क्वेश्चन और बता दिया हूँ, ठीक है। तो आपको पसंद आया ये वीडियो तो आप लोग लाइक करेंगे सेशन को और शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स अपने दोस्तों के साथ। अगर इस चैनल पे आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं वीडियो इसी तरह से आपको दूँ। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू सो मच।